जय जिवदानी, ओम एंग रिंकलिंग चामुडाय विच्चे, ओम त्रयंबकम यजा महे सुगंधिम पुष्टि वर्दिनम और वारुकमि वबंदनान मृत्युर्मुक्षियम आम्रतार। कुम राशी वानों को 2022 की धेर सारी शुब मंगल कामनाय देते हुए मैं कामिनी करना ब्यूटी विद एस्ट्रोजी की फाउंडर बताने जा रही हूं वार्शिक राशी फल। बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए ये साल क्यूंकि ये बीच में आपके लगन में आपके रा जो है 2022 निम्रोलोजीकली भी आपको बहुत शुब जाने वाला है क्योंकि निम्रोलोजीकली 6 नमबर आता है इस साल का और शुक्र आपका परम्मित्र है तो शुक्र आपको बहुत सारा फाइदा आर्ट जोएलरी ऐसे कोई काम जिसमें आपका कहते हैं ब्यूटी का काम हो इसे आनंद देने वाले कोई कुछियों वाले काम जैसे अम्यूजमेंट पाक सोते हैं लोगों के तो ऐसे कई सारे काम कपड़ों की काम आपके चलने वाले हैं अशुवस्त रही है सुख देने आया है 2022 अभी मैं जो राशी पल बतारी हूं यह लगन और राशी दोनों के ल हुआ है इसी वीडियो के अंदर उस पे जाकर आप मुझे वाटसाइब कर सकते हैं-अब हम जानते हैं की क्या सतिति रहेगी अभी 2021- encre और 2022 की शुरुवात में के तो हगेंच के आन्ट में शनी चंदर यो स मखर रॉप की और आपकी साड़े साथी थी ये आपको परिशान करती रही परिशान इतना जादा नहीं हुए आप जो कुम्ब राशी वाले 29 अपरेल से लेकर आगे 12 जुलाई तक थोड़ा बहुत साथानी बरतनी पड़ेगी साड़े साती से तो हम आपको एक दयाद देते हैं इदयाद सिर्फ इतनी सी है कि जब शनी 18 फरवली को धनिश्टा नक्षत्र मंगल के नक्षत्र में प्रवेश करेगा अब एक एक करके जा 29 अपरेल को शनी आपके लगन में आएगा तो तब की बाद तब आगे बढ़ाते हैं लेकिन अभी जो फिलहाल शनी मकर में है वो 18 फरवरी को श्रवन नक्षत्र चोड़कर धनिश्टा नक्षत्र मंगल के नक्षत्र में आएगा और आपको स्ट्रेस लेवल बढ़ाएगा कर्चों से रिलेटेड विदेश से रिलेटेड अचानक से तबीयत ना खराब हो कोई कोड केस ना हो किसी प्रकार की कोई आपको विदेश में कोई परिशानी ना हो इस बात का उध्यान रखना है और 29 अपरेल को शनी जो है यह कुंब में प्रवेश कर जाएंगे कुंब मे अजये म्याँ रखने लगन वाले और शनी लगन में आयेंगे तो स्ट्रॉंग हो जायेंग आप की जो वले आपकी सअघेसाती हो इसे वह आप लगनेश आगर आपके लगनमे हो आप उसमें तरौम मेस Cartं में आ हैंगे आपकी मूठा आफिए वेज़के कंद सीथे हो जाए फिर यह मकर की तरफ कूच कर देगा तो यह जो पीरेड आएगा आपके लिए 29 से लेके 12 जुलाई तक यह आपको कैश करना है अब समझिए कि 4 जून 2022 को शनी वक्री होने वाले हैं और 12 जुलाई तक वह मकर में वक्री रहेंगे मकर में चली जाएंगे 12 जुलाई को तो वक्र बार यह 12 जुलाई को जो मकर में पहुँचे वहां मकरी मारगी होकर वहीं पर स्थित्थ होने वाले हैं मकर राशी में तो कुम राशी वालों अपने खर्चों की अपने प्रेम संबन्दों की अपने विदेश-related कामों की अपनी तबियत की विशेश चिंता रखिये आप औ लोन समत लो और लोन दो मत किसी को अपनी कोई पुरानी विमारी है तो उसका ध्यान रखो और इसके साथ अपने कारियों को बढ़ाओ अब आप कहें कि एक तरफ तो काम कम हो रहे एक तरफ तो का तबियत खराब होगी है फिर भी काम मिलेंगे यह बड़ा होता है कई बार ऐस तो यह आपको फिर से थोड़ा सा कन्फूजन देने वाला इसकी तीसी दिश्टी पढ़ जाएगी आपके पराक्रम और उत्साह पे तो आप थोड़े से लेजी हो जाएंगे मंगल का धरे तो स्ट्रेस हो सकता है वहाँ भी राजमान हो जाएंगे 12 अप्रिल को राहू भी 12 तो तो यह सकते हैं और प्लिया के लिए लेकिन रहुब आपको काम करवाएंगा वह चोटे भायवन उसे मनमुधियत खराब ना को इस बात का भी आपको ध्यान ठाबादेगा अलाटिके तू इन ज्आ बातों देखते हुए और परीशान होकर आपको धार्मी के आत्रों प आप कहीं भी जाएए आपको आनंद और सुख की प्राप्ति होती रहेगी आपके भाग्य के स्वामी है शुक्र चतुर्त भाव के स्वामी है तो माता से सुख वाहन का सुख कितना भी साड़े साती रहे कुछ भी रहे लगनेश लगन में राशेश राशी में तो ये शनी आपके लगन में और शादी की बाएंड बाजे बजाएंगे आपको अगर शादी करनी है तो आप कर सकते हैं आपके लगन को स्ट्रॉंग करेंगे आपकी हिम्मत बढ़ाएंगे होसला बढ़ाएंगे और आपको सात्विक बनाएंगे गुरू आपकी नेकनामी होगी आपक पंचंदिष्टी आपके माइन पर पड़ेगी तो आप बहुत सारा काम बच्चों के साथ मिलके कर सकते हो आप उनके अध्यान पढ़ाई के विश्या में सोच सकते हो और इसके साथ-साथ जो यह कुम्ब के गुरू है यह आपके कारियों में भी अचानक से वृद्धी अब मीन के गुरू क्या कहते हैं जो के 13 अपरिल को आने वाले हैं वो भी आपकी तबियत में थोड़ा सा नानुकर कर सकते हैं समालना है आपको और ऐसी स्थिति में वो आपके लोन्स पास करवा सकते हैं आपके विरोधी कम कर सकते हैं आपके बैंकिंग रिलेटेड विवा यह स्थिति को आपको बचते बचते हुए प कारियों को करना है एक अंद्रित 2022 साल आपके लिए बहुत अच्छा है बले आपको साड़े साती रही कुछ भी करें एक तो निम्रोलोजी के लिए आपको शुक्र सपोर्ट कर रहा है और दूसरे आपके लगनेश और आपके राशिष आपके लगन में है राशी मैं कामी निखना फिर भी जै जिवदानी ब्यूटी विद एस्टोलोजी की फाउंडर मैं कामी निखना आपको 2022 की देती हूँ धेर सारी शुब मंगल काम नाए आपके जीवन में अनंद, खुशिया, अईश्वर्य, आरोग्य, स्वास्त, सुख सब कुछ आए आप अपने परिवार के साथ खुश मैं ऐसी मेरी इच्छा और मैं प्रभू से ये प्रात्ना करती हूँ कि ऐसा ही घटित हो, गौड ब्लेस यूँ